हेलो मेरे बावर्ची हूँ, कैसे हैं आप लोग? तो आप सबके लिए मैं लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी वाली सब्ज़ी और ट्रस्ट मी गाइस, इसमें ना ज़्यादा किसी चीज़ की ज़रूरत भी नहीं है और ना थोड़ा सा चेंज भी हो जाएगा लाइफ में, क्योंकि यार वही गोभी टमाटर का ऊपर से इतने महँगी सब्ज़ियाँ आ रही है तो सोचा क्यों ना ये ट्राई की जाए। तो यहाँ पे हमने ले लिया है सोया चाप, उसको पाँच मिनट के लिए वार्म वाटर के अंदर हमने भिगो दिया था। उसके बाद इस तरीके से हम उसे ऑयल में डाल देंगे और थोड़ी देर के लिए ना इसे थोड़ा गोल्डन फ्राई होने देंगे। हमें इसे तब तक सिम पे पकाना है जब तक कि ये चारों तरफ से अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए और गोल्डन फ्राई ना हो जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो चारों तरफ से अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। यहाँ पे कितना ज़्यादा क्रिस्पी लग रहा है, ये चाकू से आपको पता लग ही रहा होगा। उसके बाद एक बार हमारे ये सारे सोया चाप जो है अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए तो हम क्या करेंगे, फिर से इसको ठंडे पानी के अंदर भिगो के रख देंगे। अब इसमें सिर्फ नॉर्मल पानी में हमें नहीं भिगोना है, चाप तो हमने जैसे पानी में डाल दी, इसके बाद इसमें जाएगा एक चौथाई चम्मच के करीब नमक और फिर उसके अंदर जाएगी आधा चम्मच के करीब लाल मिर्ची, ताकि ये जो सोया चाप है वो अंदर तक थोड़ा सा मसाला जो है वो सोक कर ले, अंदर से बिल्कुल ब्लैंड या फीकी ना लगे, क्योंकि ये पनीर टिक्के की तरह नहीं होती कि पनीर जो मसाले सोक कर लेता है, ये जो है सिर्फ अभी गरम-गरम में जो सोक करेगी वही बात है। तो यहाँ पे 10 मिनट के बाद ये बिल्कुल सॉफ्ट हो चुकी है। अब इजीली जो है इसकी जो पीछे की हमने निकालनी है वो हम निकाल देंगे। तो यहाँ पे मैं स्टिक निकाल देती हूँ। स्टिक निकालते ही ये देखिए कितना इजीली इसका स्टिक निकल चुका है। सारे सोया चाप का हमने स्टिक निकाल देना है और इसके पीसेस कर लेने हैं। तो यहाँ पे ये देखिए हमने इसके पीसेस कर लिए हैं। तो आप चाहो तो ऐसे बड़े वाले पीसेस रख सकते हो जो कि शादियों ब्याहों में मिलते हैं, या तो फिर आप चाहें तो इसके छोटे पीसेस भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे पीस बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। अब हम बनाएंगे इसका एक बहुत ही सिंपल सी ग्रेवी। ग्रेवी में भी ज़्यादा तामझाम की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही सिंपल बनेगी। तो यहाँ पे सात से आठ लहसुन की कलियाँ, एक इंच के करीब अदरक और साथ ही साथ एक हरी मिर्च को बारीक काट लेंगे। उसके बाद ऑयल के अंदर ये तीनों चीज़ें डाल देंगे और अच्छी तरीके से जो हमारा लहसुन और अदरक हरी मिर्च है उसको ब्राउन होने देंगे। तो यहाँ पे ब्राउन होने के बाद हम इसमें डाल देंगे दो प्याज। तो इस तरीके से बारीक कटे हुए प्याज डालने हैं और प्याज को हमें तब तक भूनना है जब तक कि वो डार्क ब्राउनिश कलर के ना हो जाए। बिल्कुल जलाना भी नहीं है, लेकिन जलाने वाली स्टेज से पहले जैसे ब्राउन होते हैं वैसे हमें हल्का ब्राउन कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे प्याज जो हैं ऑलमोस्ट ब्राउन हो चुके हैं। इसके अंदर अब जाएंगे बाकी के सूखे मसाले। तो सबसे पहले इसमें जाएगा आधा चम्मच के करीब नमक। नमक के साथ साथ इसमें जाएगा एक चम्मच के करीब लाल मिर्ची का पाउडर। हम वही मसाले यूज़ करेंगे जो घर में इजीली अवेलेबल होते हैं। तो यहाँ पे मैं डाल दूँगी लाल मिर्ची का पाउडर। साथ ही साथ हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी, एक चम्मच के करीब सूखे धनिया का पाउडर और थोड़ा सा इसमें जाएगा कसूरी मेथी एक चौथाई चम्मच के करीब अच्छे से घिस के। तो यहाँ पे कसूरी मेथी भी इसमें ऐड कर देंगे और फिर उसके बाद आप देख सकते हो हमारे सारे सूखे मसालों को हम जो है अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसमें कोई भी एक्स्ट्रा मसाला डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये इटसेल्फ इतना अच्छा टेस्ट देगा ना कि वो भुने हुए प्याज का, साथ ही साथ भुने हुए मसालों का, कि बिल्कुल मज़ा आ जाएगा। तो हल्का सा इसको मिक्स करते ही हम इसमें डाल देंगे टमाटर। तो अगर आप टमाटर नहीं डालना चाहते हो क्योंकि उसकी कॉस्टिंग बहुत ज़्यादा है तो उसकी जगह आप आधा कप के करीब इसमें दही भी ऐड कर सकते हो इस स्टेज पे। तो इसमें मैंने एक टमाटर डाल दिया है इस तरीके से कद्दूकस किया हुआ और इसको अच्छे से हमने मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद हम इसमें डाल देंगे पानी। तो यहाँ पे जाएगा आधे कप के करीब पानी। पानी डालने से क्या होगा, हमारे ये जो मसाले हैं वो नीचे ज़्यादा जलेंगे भी नहीं, साथ ही साथ हमारी ये जो ग्रेवी है वो बहुत ही अच्छी तरीके से बन भी जाएगी। तो इसे पाँच से दस मिनट तक हम पकाएंगे, जब तक ये ग्रेवी आप देख सकते हो टमाटर अच्छे से पक जाए और ऊपर हल्का हल्का करके ऑयल आने लग जाए। फिर इसके अंदर हम डाल देंगे एक बड़े कप के करीब पानी, दो बड़े चम्मच मलाई के। मलाई की जगह आप जो हैं घर की जो फ्रेश क्रीम होती है वो भी यूज़ कर सकते हो, जैसे अमूल वगैरह की आती है। मैंने यहाँ पे घर की देसी मलाई यूज़ की है। तो इसको अच्छे से हमने जो है मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद आप देख सकते हो ग्रेवी ने तो बिल्कुल रंग ही बदल लिया है, जैसे रिश्तेदार रंग बदलते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए एकदम हमारी ग्रेवी रेडी होने वाली है। मलाई डालने के बाद इसे एक से डेढ़ मिनट तक हमने अच्छी तरीके से पका लेना है। पकाने के बाद इसमें जाएगा डेढ़ बड़े कप के करीब पानी और साथ ही साथ ये जो सोया चाप हमने काट के रखी थी इसको हम मिक्स कर देंगे। अब इन सारी चीज़ों को हमने तब तक उबालना है जब तक ये ग्रेवी थोड़ा थिक कंसिस्टेंसी की ना हो जाए, साथ ही साथ इसका हल्का हल्का करके कलर चेंज ना हो जाए। अब आप बोलेंगे कि इसमें वो स्वाद कैसे आएगा जो शादी वाली ग्रेवीज़ में होता है, वो भी मैं अभी आपको बता देती हूँ। तो इसको पहले अच्छे से हमने उबलने देना है पाँच से दस मिनट तक। सोया चाप अच्छे से सारी ग्रेवी को सोक कर ले और ये ग्रेवी जो है इसकी कंसिस्टेंसी भी थोड़ी सी थिक हो जाए। उसके बाद इसमें डालेंगे एक चम्मच के करीब घी। घी जो होता है ना, इससे क्या होगा, एक तो फ्लेवर एनहेंस होगा, साथ ही साथ जो मसाले हैं ना वो भी अपना फ्लेवर अच्छी तरीके से छोड़ेंगे। तो खाने के बाद इसके अंदर ऊपर जो है ऐसे आपको लगेगा कि आहा मज़े आ गए, शादी वाला टेस्ट आ गया, तो वो सिर्फ घी की वजह से होता है। तो यहाँ पे मैंने घी डाल दिया, इसे उबाल लिया, साथ ही साथ धनिया डाल दिया है। अब आप चाहें तो इसे बॉयल राइस, जीरा राइस, पराठा, नान किसी के साथ भी सर्व कर सकते हो। और ग्रेवी अगर आप थोड़ी कम बनाओगे तो आपकी सूखी सोया चाप की सब्जी भी रेडी हो सकती है। तो यानी खाओ पियो मज़े करो, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और यार इतने सस्ते में सब्जी बना दी, इतनी बिना मेहनत के, तो और क्या चाहिए। तो फटाफट से आओ, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो।